Hello my dear student, this is doctor Mahipal, faculty zoology, CLC Sikar. तो बच्चों, CLC ने आपके लिए एक बेहद खूबसूरत प्रोग्राम लॉन्च किया है जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और साथ ही इस प्रोग्राम की बात करें तो इसका नेम दिया गया है GURUNEETi। GURUNEETi प्रोग्राम के द्वारा बेटा आपको CLC प्रोवाइड करवाएगी लास्ट टेन इयर्स के अंदर एग्जाम में आए हुए जो क्वेश्चन है उन सभी क्वेश्चन का वन बाय वन करके सॉल्यूशन। सबसे पहले बेटा यहाँ पे इस GURUNEETi प्रोग्राम की अगर अपने जूलॉजी सब्जेक्ट से रिगार्डिंग बात करें तो कंप्लीट जूलॉजी सब्जेक्ट है उसको टेन पार्ट में डिवाइड किया है। और टेन पार्ट की बात करें तो सबसे पहला जो पार्ट है वो लिया गया है यहाँ पे अपना एनिमल किंगडम जो टॉपिक है, बेहद शानदार टॉपिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। On an average three to four question her bar exam में इस टॉपिक से देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले एनिमल किंगडम की बात करें तो GURUNEETi का जो पार्ट फर्स्ट है जूलॉजी के अंदर, उसके अंदर एनिमल किंगडम से रिगार्डिंग जितने भी क्वेश्चन आए हैं लास्ट टेन इयर्स के अंदर उनसे रिगार्डिंग अपन बात करते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है GURUNEETi जो फर्स्ट है जूलॉजी का, उसके अंदर फर्स्ट क्वेश्चन NEET 2019 के अंदर आया हुआ है और एनिमल किंगडम का जो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन वाला पार्ट है उससे ये क्वेश्चन पुट अप किया गया है। तो देखिए सबसे पहला ये जो क्वेश्चन है NEET 2019 के अंदर जो क्वेश्चन पूछा गया है, इस क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन ने पूछा है कंसीडर द फॉलोइंग फीचर। कुछ फीचर्स रिप्रेजेंट किए हुए हैं बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन से रिगार्डिंग। पहला फीचर की बात करें, फर्स्ट फीचर की बात करें, फर्स्ट स्टेटमेंट की बात करें तो इसके अंदर दिया हुआ है condition organ system level of organisation. Second statement दिया हुआ है बाइलेटरल सिमेट्री और थर्ड स्टेटमेंट दिया हुआ है true coelomate with segmentation of body. आपको तीन करेक्टर दिए हुए हैं बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन से रिगार्डिंग और आगे क्वेश्चन के अंदर पूछा है select the correct option of animal group which possess all the above characteristic feature. आपको ऐसे एनिमल का ग्रुप देख सेलेक्ट करना है जिसके अंदर ए, बी और सी तीनों जो कंडीशन दी हुई है क्वेश्चन के अंदर वो फुलफिल कर रहे हो। अब सबसे पहले अगर बात करें तो organ system level of organisation की बात करें तो आपने बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में बेटा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के बतौर पढ़ा होगा कि organ system level of organisation की बात करें तो फाइलम एस्केहेल्मिन्थीज से लेके और कोर्डेटा तक के एनिमल्स के अंदर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है, ऑर्गन सिस्टम लेवल का होता है। यानी कि डेफिनेटली कहीं ना कहीं फर्स्ट कंडीशन की बात करें तो ये कंडीशन एस्केहेल्मिन्थीज से लेके कोर्डेटा तक के एनिमल्स के अंदर देखने को मिलेगी। उसके बाद में बायलेटरल सिमेट्री की बात करें तो बायलेटरल सिमेट्री जो है ऐसे एनिमल्स जिनकी बॉडी को सेंट्रल एक्सिस के अलोंग ओनली सिंगल प्लेन के अंदर टू राइट और लेफ्ट आइडेंटिकल इक्वल हाफ में डिवाइड किया जा सके तो ऐसे एनिमल्स के अंदर सिमेट्री बता दें बायलेटरल सिमेट्री। और बायलेटरली सिमेट्रिकल एनिमल होते हैं प्लेटीहेल्मिन्थीज से लेके कोर्डेटा तक के एनिमल्स, अगर एक्सेप्शन को अपन इंक्लूड नहीं करें तो।
उसके बाद में third condition true coelomate with segmentation. Segmentation की बात करें तो body externally and internally segment के अंदर डिवाइडेड हो, और साथ ही अगर बात करें true coelom, the space between body wall and gut wall, gut wall और बॉडी वॉल के बीच में स्पेस प्रेजेंट होना चाहिए और मेसोडर्म से उसकी लाइनिंग होना जरूरी है, तो ऐसी कंडीशन को अपन बोलते हैं ट्रू सिलोम। अब तीनों कंडीशन की बात करें तो तीनों कंडीशन किस किस ग्रुप के अंदर या किस किस फाइलम के एनिमल्स जो हैं उनके अंदर ये सारी कंडीशन फुलफिल होंगी। सबसे पहला ऑप्शन देखते हैं। सबसे पहले अगर ऑर्थ्रोपोडा के एनिमल्स की बात करें तो इनके अंदर organ system level of organisation भी होता है, बायलेटरल सिमेट्री भी होती है, ट्रू सिलोमेट भी होते हैं और बॉडी सेगमेंटेड भी होती है। लेकिन आगे इसी ऑप्शन में दिया हुआ है मोलस्का। मोलस्का के एनिमल्स की बात करें तो बेटा इनकी बॉडी अनसेगमेंटेड होती है, इस लेकिन अपने को क्या देखना है, सेगमेंटेड बॉडी वाला ग्रुप देखना है। इस वजह से फर्स्ट ऑप्शन के अंदर मोलस्का जो है, मोलस्का की बॉडी अनसेगमेंटेड होगी, तो ये ऑप्शन तो नहीं हो सकता। कॉर्डेटा की बात करें तो इनके अंदर organ system level of organisation भी होता है, बायलेटरली सिमेट्रिकल भी होते हैं, true coelomate and segmented body भी देखने को मिलती है, लेकिन मोलस्का में नहीं, इस वजह से फर्स्ट ऑप्शन इनकरेक्ट हो गया। सेकंड के अंदर दिया हुआ है एनेलिडा। एनेलिडा के अंदर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो है ऑर्गन सिस्टम होगा। मोलस्का की बात करें तो फिर से मोलस्का के अंदर सेगमेंटेड बॉडी नहीं होती है, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। और कॉर्डेटा की बात करें तो कॉर्डेट्स जो होते हैं उनमें level of organisation organ system होगा, बायलेटरल सिमेट्री भी होती है, ट्रू सिलोमेट भी होते हैं और सेगमेंटेड बॉडी भी होती है, लेकिन मोलस्का ऑप्शन आ गया, फिर इस वजह से ये भी नहीं होगा। ऐसे ही थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है एनेलिडा। एनेलिडा की बात करें तो इनके अंदर भी organ system level of organisation भी होता है, बायलेटरल सिमेट्री भी होगी और साथ ही अगर बात करें तो ट्रू सिलोमेट भी होते हैं और ट्रू सिलोमेट के साथ साथ मेटामेरिक सेगमेंटेशन देखने को मिलता है, जिसके अंदर body externally and internally segments के अंदर डिवाइडेड रहेगी और एटलीस्ट सम ऑर्गन्स जो हैं उनका सीरियल रिपीटेशन भी देखने को मिलेगा, जैसा कि आपने डायग्राम में भी देखा होगा एनसीईआरटी के अंदर एनेलिडा के फाइलम जो है उसके अंदर अर्थवॉर्म जो है उसका डायग्राम भी रिप्रेजेंट किया हुआ है। तो थर्ड ऑप्शन के अंदर एनेलिडा की बात करें तो तीनों कंडीशन फुलफिल हो रही है, आर्थ्रोपोडा के अंदर भी तीनों कंडीशन फुलफिल हो रही है और कोर्डेटा की बात करें तो कोर्डेटा के अंदर भी तीनों कंडीशन फुलफिल हो रही है। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की बात करें तो इसका आंसर होगा बेटा थर्ड वाला, जबकि फोर्थ ऑप्शन के अंदर दिया हुआ है एनेलिडा में भी कंडीशन फुलफिल होती है, आर्थ्रोपोडा में होती है, लेकिन मोलस्का में फिर से नहीं होगी। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की बात करें तो इसका आंसर होगा थर्ड। NEET 2019 के अंदर बेटा एक क्वेश्चन पूछा हुआ है। एग्जाम के अंदर बेटा कभी भी नई चीजें नहीं आती हैं और जो एनसीईआरटी के अंदर चीजें दी हुई हैं उन्हीं को इधर उधर मैनिपुलेट करके आगे पीछे करके एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा।
आगे चल के जैसे ही अपन ये पार्ट कंप्लीट सॉल्व कर लेंगे तो आपको खुद को आइडिया हो जाएगा कि कभी भी एग्जाम के अंदर टफ चीजें हैं वो नहीं पूछी जाती हैं, आगे पीछे या क्वेश्चंस जो होते हैं या इंफॉर्मेशन होती हैं उनको ओनली और ओनली मैनिपुलेट किया जाता है। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन जो है उससे रिगार्डिंग आपको बातें ध्यान रखनी है। NEET 2019 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो सिमेट्री से रिगार्डिंग फिर ये क्वेश्चन पूछा है। Bilaterally symmetrical and acoelomate animals are exemplified by. Bilateral symmetrical animal होनी चाहिए, बॉडी जो है सेंट्रल एक्सिस के अलोंग सिंगल प्लेन के अंदर टू राइट और लेफ्ट आइडेंटिकल हाफ में डिवाइड भी हो, और साथ ही कंडीशन दी हुई है बेटा एसिलोमेट, यानी कि space between body wall and gut wall उनके अंदर नहीं होना चाहिए, एब्सेंट होनी चाहिए सिलोम। तो ऐसी कंडीशन की बात करें तो वो किसके अंदर देखने को मिलेगी? तो देखना सबसे पहला ऑप्शन दिया हुआ है एस्केल्मिन्थीज का। एस्केल्मिन्थीज के एनिमल्स की बात करें तो बेटा आपने पढ़ा होगा, एस्केल्मिन्थीज के एनिमल्स की बात करें, सपोज करो ये बॉडी वॉल है, बॉडी वॉल की बात करें और अंदर वाली साइड की बात करें, ये सपोज करो गट वॉल है। बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में स्पेस तो प्रेजेंट होता है, लेकिन ये एक तो मेसोडर्म से लाइन नहीं होती और साथ ही स्केटर्ड पाउच की फॉर्म में इनके अंदर मेसोडर्म प्रेजेंट होता है। इसी वजह से एस्केल्मिन्थीज की बात करें तो उसके अंदर सिलोम तो प्रेजेंट होती है लेकिन वो ट्रू सिलोम है नहीं है, इसको बोलते हैं स्यूडोसील। लेकिन क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है एसिलोमेट, और एसिलोमेट की बात करें तो एसिलोमेट वाला ऑप्शन आपको देखना है और साथ ही बायलेटरल सिमेट्रिकल एनिमल भी। दूसरे ऑप्शन में दिया हुआ है एनेलिडा। एनेलिडा की बात करें तो ये ट्रू सिलोमेट एनिमल होता है जिसमें मेसोडर्म की लाइनिंग भी होगी और बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में स्पेस भी प्रेजेंट होता है। थर्ड ऑप्शन दिया हुआ है टीनोफोरा। टीनोफोरा की बात करें तो इसमें तो बेटा सिमेट्री ही बायलेटरल सिमेट्री नहीं होगी। बायलेटरली सिमेट्रिकल एनिमल्स की बात करें तो प्लेटी हेलमिन्थीज से लेके और कॉर्डेट्स तक प्रेजेंट होती है, अगर एक्सेप्शन को इंक्लूड नहीं करें तो। ऐसे ही आगे फोर्थ ऑप्शन में दिया हुआ है प्लेटी हेलमिन्थीज। प्लेटी हेलमिन्थीज के एनिमल्स की बात करें तो इनमें सिमेट्री भी बायलेटरल होती है, लेकिन space between body wall and gut wall which is lined by mesodermal tissues. तो बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में कोई स्पेस नहीं होता और साथ ही सिमेट्री बायलेटरल होती है। इसी वजह से क्वेश्चन के अंदर जो इंफॉर्मेशन पूछी है उसके अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर होगा फोर्थ, प्लेटी हेलमिन्थीज। NEET 2020 के अंदर क्वेश्चन पूछा हुआ है, NEET 2020 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा हुआ है बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन से रिगार्डिंग। तो ये क्वेश्चन नंबर सेकंड जो है इससे रिगार्डिंग आपको ये बातें ध्यान रखनी है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, which of the following are correctly matched With respect to their taxonomic classification. Taxonomic classification से रिगार्डिंग आपको केयरफुली जो मैच्ड कंडीशन दी हुई है उससे रिगार्डिंग आपको करेक्ट इंफॉर्मेशन वाला ऑप्शन तलाशना है। NEET 2013 के अंदर ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है। सबसे पहला ऑप्शन की बात करें तो इसमें दिया हुआ है हाउस फ्लाई। हाउस फ्लाई की बात करें तो बेटा इंसेक्टा का मेंबर है, ये ऑर्थ्रोपोडा का मेंबर है। बटरफ्लाई की बात करें तो बटरफ्लाई जो है वो किसका मेंबर है, ऑर्थ्रोपोडा का मेंबर है। ऐसे ही सीसी फ्लाई की बात करें तो ये भी ऑर्थ्रोपोडा और क्लास इंसेक्टा का मेंबर है। ऐसे ही सिल्वर फिश लेपिज्मा की बात करें तो ये भी ऑर्थ्रोपोडा का मेंबर है और क्लास इंसेक्टा के अं-, अंदर इनको इंक्लूड किया हुआ है। तो बिल्कुल फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो इसके अंदर सारे जो ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट दिए हुए हैं, जितने भी एग्जाम्पल दिए हुए हैं सभी ऑर्थ्रोपोडा और क्लास इंसेक्टा के मेंबर हैं। लेकिन सेकंड ऑप्शन की बात करें तो spiny ant eater sea urchin Echinodermata का मेंबर है। स्पाइनी एंट ईटर की बात करें तो ये मैमल है। ऐसे ही सी कुकुम्बर की बात करें तो ये भी इकाइनोडर्मेटा का मेंबर है। तो यहाँ पे स्पाइनी एंट ईटर जो है सेकंड ऑप्शन के अंदर ये ठीक नहीं है, इसी वजह से सेम टेक्सोनॉमिक ग्रुप से ये बिलोंग नहीं करेंगे। फ्लाइंग फिश की बात करें, कटल फिश की बात करें, सिल्वर फिश की बात करें तो यहाँ कटल फिश जो है ये मोलस्का का मेंबर है। सिल्वर फिश की बात करें तो ये ऑर्थ्रोपोडा का मेंबर है। आगे पाइसेस, तो ये इंफॉर्मेशन भी करेक्ट नहीं है। ऐसे ही सेंटीपेड की बात करें, मिलीपेड की बात करें, स्पाइडर, स्कॉर्पियन, इंसेक्टा, बिल्कुल ये इंसेक्टा के मेंबर नहीं है, ऑर्थ्रोपोडा के मेंबर है, लेकिन सभी इंसेक्ट नहीं है, तो ये इंफॉर्मेशन भी गलत है। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें तो इसके अंदर जो फर्स्ट ऑप्शन है जिसमें house fly, butterfly, tsetse fly, silver fish की बात करें तो इन सभी को इंसेक्ट इंक्लूड किया हुआ है किसके अंदर, इंसेक्टा के अंदर। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो पूछा है which group of animals belong to the same phylum. निम्न जंतु समूहों में से कौन सा एक ही संघ के अंतर्गत आते हैं। यहां कुछ ग्रुप ऑफ एनिमल्स दिए हुए हैं, आपको एक ही फाइलम से रिलेटेड जो एनिमल है उनका के एग्जाम्पल वाला ऑप्शन आपको देखना है। सबसे पहला ऑप्शन की बात करें तो प्रॉन, स्कॉर्पियन और लोकस्टा। प्रॉन की बात करें, स्कॉर्पियो की, की बात करें, बिच्छू की बात करें या फिर लोकस्टा की बात करें, टिड्डी की बात करें, तो ये तीनों ही मेंबर बेटा ऑर्थ्रोपोडा फाइलम के मेंबर हैं। फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो फर्स्ट ऑप्शन के अंदर तीनों मेंबर ऑर्थ्रोपोडा के दिए हुए हैं। सेकंड में और देखते हैं, स्पंज की बात करें पोरीफेरा का मेंबर है, सी एनिमोन की बात करें सिलेंट्रेटा का मेंबर है, स्टारफिश की बात करें इकाइनोडर्मेटा का मेंबर है। तीन एग्जाम्पल है, तीनों ही अलग अलग फाइलम के हैं, ये ऑप्शन वैसे नहीं होगा। मलेरियल पैरासाइट की बात करें प्लाज्मोडियम की, तो ये प्रोटोजोअन पैरासाइट है। ऐसे ही अमीबा की बात करें तो ये भी प्रोटोजोआ का मेंबर है, लेकिन मॉस्किटो की बात करें तो ये ऑर्थ्रोपोडा का मेंबर है, ये भी नहीं हो सकता। फोर्थ ऑप्शन में दिया हुआ है अर्थवॉर्म।
और पिनवॉर्म। अर्थवॉर्म की बात करें एनेलिडा का मेंबर है, पिनवॉर्म की बात करें एस्केलमिन्थीज का मेंबर है, टेपवॉर्म की बात करें तो बेटा प्लेटीहेलमिन्थीज का मेंबर है, तो ये भी बिल्कुल इनकरेक्ट ऑप्शन होगा। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर फोर्थ की बात करें तो फर्स्ट ऑप्शन के अंदर तीनों एग्जाम्पल जो हैं वो सेम फाइलम के अंदर इंक्लूड किए हुए हैं, तो फर्स्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फोर्थ का। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें तो इसमें मैच the column का क्वेश्चन है, जिसके अंदर तीन कॉलम के अंदर डिफरेंट डिफरेंट इंफॉर्मेशन जो है उनको रिप्रेजेंट किया हुआ है। Match the name of the animal, animal का नेम दिया हुआ है कॉलम फर्स्ट के अंदर with one characteristic of animal column second के अंदर दिया हुआ है, एंड दी फाइलम या क्लास कॉलम सेकंड थर्ड के अंदर दिया हुआ है टू विच इट्स बिलोंग। अब करेक्ट इंफॉर्मेशन या करेक्ट मैचिंग वाला आपको ऑप्शन देखना है। सबसे पहले की अगर बात करें लिमुलस की बात करें तो लिमुलस की बॉडी सेकंड कॉलम में बोला गया body covered by chitinous exoskeletal, बिल्कुल सही बात है। ऑर्थ्रोपोडा का मेंबर है, काइटिनियस एक्सोस्केलेटल प्रेजेंट होना, जॉइंटेड अपेंडेजेस प्रेजेंट होना, विंग्स का प्रेजेंट होना ऑर्थ्रोपोड्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर माना जाता है। लेकिन आगे अगर ग्रुप की बात करें तो टेक्सोनॉमिक ग्रुप के बतौर इसको पाइसिस के अंदर इंक्लूड किया हुआ है, जो कि गलत इंफॉर्मेशन है, इस वजह से फर्स्ट ऑप्शन भी नहीं होगा। सेकंड में पूछा है एडमसिया, एडमसिया की बात करें सिलेंट्रेटा का एनिमल है, रेडियली सिमेट्रिकल एनिमल होंगे, ये बात भी सही है। सिमेट्री की बात करें तो रेडियल सिमेट्री, ऐसे ही आगे ग्रुप की बात करें तो इसको इंक्लूड किया हुआ पॉरीफेरा के अंदर, जो कि ठीक इंफॉर्मेशन नहीं है, इस वजह से सेकंड ऑप्शन भी नहीं होगा। फिर अगर आगे बात करें थर्ड ऑप्शन के अंदर पेट्रोमाइजोन, पेट्रोमाइजोन की बात करें तो क्लास साइक्लोस्टोमेटा जो है एग्नेथा के अंदर उनका मेंबर है और एक्टोपैरासाइट की फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। थर्ड ऑप्शन के अंदर तीनों ही कॉलम की जो इंफॉर्मेशन है वो बिल्कुल करेक्ट दी हुई है, इसी वजह से क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें तो इसका आंसर होगा थर्ड वाला। फोर्थ ऑप्शन के अंदर इक्थियोफिस लिम्बलेस जो एम्फीबियन होता है और टेरेस्ट्रियल, और साथ ही आगे दिया हुआ है रेप्टिलिया, रेप्टिलिया नहीं बेटा ये लिम्बलेस एम्फीबियन है, इसी वजह से फोर्थ ऑप्शन जो है वो भी क्या होगा, इनकरेक्ट होगा। तो क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें तो NEET 2013 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, एग्जाम्पल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है, फाइलम या क्लास के कैरेक्टरिस्टिक फीचर जो हैं वो भी इसके अंदर दिए हुए हैं और साथ ही पर्टिकुलर एग्जाम्पल जो है वो भी यहाँ रिप्रेजेंट किए हुए हैं। तो ये क्वेश्चन भी आपको ध्यान रखना है, इसका आंसर होगा थर्ड वाला। नेक्स्ट उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें तो क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर पूछा है one of the representative of phylum Arthropoda is. Phylum Arthropoda का मेंबर आपको सिलेक्ट करना है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चारों एनिमल्स के एग्जाम्पल को रिप्रेजेंट कर रहा है चारों ऑप्शन के अंदर। अब इनमें से आपको आर्थ्रोपोडा के मेंबर को सिलेक्ट करना है।
सबसे पहला ऑप्शन दिया हुआ है पफर फिश, नहीं ये भी ऑर्थ्रोपोडा का मेंबर नहीं है। फ्लाइंग फिश की बात करें तो ये भी ऑर्थ्रोपोडा का मेंबर नहीं है। ऐसे ही कटल फिश की बात करें सीपिया, ये भी नहीं है। सिल्वर फिश की बात करें लेपिज्मा, लेपिज्मा या सिल्वर फिश की बात करें तो ये बेटा ऑर्थ्रोपोडा का मेंबर है। इसी वजह से क्वेश्चन के अंदर बेहद सिंपल सा क्वेश्चन पूछा है ऑर्थ्रोपोडा के मेंबर से रिगार्डिंग। और क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें तो इसका आंसर होगा फोर्थ वाला, NEET 2013 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है planaria possess high capacity of. Planaria की बात करें तो बेटा ये फ्री लिविंग एनिमल होता है फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीज का। और इस प्लेनेरिया की बात करें तो इसके लिए आपने पढ़ा होगा कि इसके अंदर मैक्सिमम पावर ऑफ रीजनरेशन देखने को मिलता है, और मैक्सिमम पावर ऑफ रीजनरेशन की वजह से ही यहां क्वेश्चन में भी रिप्रेजेंट किया प्लेनेरिया पजेस हाई कैपेसिटी। किसकी सबसे ज्यादा इसमें कैपेसिटी होती है, तो फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है मेटामॉर्फोसिस, ऐसे ही सेकंड ऑप्शन में दिया हुआ है रीजनरेशन, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन नहीं, ऐसे ही बायोल्यूमिनेसेंस नहीं, ये तो करेक्टर ही टीनोफोरा का या कुछ अदर एनिमल्स जो है उनमें भी देखने को मिल सकता है। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन की बात करें तो इस्लेंट्रेटा में, लेकिन हाई कैपेसिटी ऑफ रीजनरेशन की बात करें तो प्लेनेरिया का ये करेक्टरिस्टिक फीचर माना जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें तो इसका आंसर होगा सेकंड, ऑल इंडिया PMT 2014 के अंदर बेटा ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन से रिगार्डिंग आपको ये बातें ध्यान रखनी है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट की बात करें तो एट में पूछा है identify the correct statement. Rajasthan PMT के हुई थी 2014 के अंदर, तो उसमें ही क्वेश्चन पूछा हुआ है। और सर करेक्ट स्टेटमेंट से रिगार्डिंग आपको इंफॉर्मेशन देखनी है। फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है dog fish is a bilaterally symmetrical animal. Dog fish की बात करें तो डेफिनेटली बेटा कॉर्डेट का एग्जांपल है, और कॉर्डेट्स की बात करें तो इनमें बायलेटरली सिमेट्री, बायलेटरल सिमेट्री देखने को मिलती है, यानी कि बायलेटरली सिमेट्रिकल एनिमल होंगे। साथ ही आगे लिखा हुआ है covered with placoid scales. Placoid scales की बात करें तो उनसे कवर्ड होता है। प्लेकोइड स्केल की बात करें तो आपने स्केल्स से रिगार्डिंग भी एनसीईआरटी के अंदर दिया हुआ है एग्जांपल कि अगर बात करें जैसे कॉन्ड्रिक्थीज के एनिमल्स की और ऑस्टिक्थीज की, तो कॉन्ड्रिक्थीज जो होती हैं उनके अंदर जैसे डॉग फिश की बात करें, स्कोलियोडॉन की बात करें तो यहां उससे रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन दी हुई है। और कॉन्ड्रिक्थीज का एग्जांपल है जिनके अंदर प्लेकोइड स्केल्स प्रेजेंट होते हैं, यानी कि स्टेटमेंट फर्स्ट की बात करें तो इसके अंदर इंफॉर्मेशन जो है ये सही दी हुई है। ऐसे ही सेकंड स्टेटमेंट की बात करें तो इसमें दिया हुआ है saw fish is bilaterally symmetrical animal, ये बात ठीक है। कवर्ड विथ टीनोइड स्केल, नहीं, टीनोइड स्केल्स जो है ये ऑस्टिक्थीज के एनिमल्स जो है उनके अंदर टीनोइड स्केल्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं, तो यहाँ पे ये ठीक बात नहीं है। सेकंड स्टेटमेंट की बात करें तो ये ठीक नहीं है। ऐसे ही थर्ड में ऑप्शन में दिया हुआ है silver fish is radially symmetrical animal, नहीं, सिल्वर फिश की बात करें तो ऑर्थ्रोपोडा का एनिमल है बेटा और उनके अंदर बायलेटरल सिमेट्री प्रेजेंट होती है। Covered with सिल्वरी साइक्लोइड स्केल्स। ऐसे ही फोर्थ ऑप्शन के अंदर दिया हुआ है एंजल फिश। टेरोफिलम की बात करें इज रेडियली सिमेट्रिकल एनिमल, नहीं, टेरोफिलम की बात करें तो इसमें भी बायलेटरल सिमेट्री देखने को मिलेगी। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें तो राजस्थान PMT 2014 के अंदर पूछा हुआ है और डॉग फिश से रिलेटेड जो इंफॉर्मेशन दी हुई है फर्स्ट ऑप्शन के अंदर, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर होगा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें तो नाइन के अंदर मैच the column का क्वेश्चन है, select the alternative which gives a correct matching of common name of animal in column A with its genus in column B. Column A के अंदर कॉमन नेम दिया हुआ है और कॉलम बी के अंदर इनके जीनस के नेम से रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन दी हुई है। करेक्ट इंफॉर्मेशन वाला आपको ऑप्शन देखना है। पहले ऑप्शन के अंदर दिया हुआ है सी पेन और सी पेन के लिए बोला गया है एडमसिया, गलत बात है। सी पेन की बात करें तो इसके जीनस का नेम पेनेटुला अपन बोलेंगे, पेनेटुला को बोलते हैं सी पेन। ऐसे ही दूसरा दिया हुआ है सी एनिमोन। सी एनिमोन की बात करें तो एडमसिया को बोला जाता है सी एनिमोन, जबकि यहां रिप्रेजेंट किया हुआ है मेंड्रीना। मेंड्रीना तो बेटा कोरल होता है, ब्रेन कोरल को का नेम है मेंड्रीना जूलॉजिकल नेम, तो ये बात भी सही नहीं है। ऐसे ही थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है सी पेन फैन, समुद्री पंखा। सी फैन की बात करें तो गोर्गोनिया, यहां पे करेक्ट इंफॉर्मेशन है। गोर्गोनिया की बात करें तो इसको बेटा समुद्री पंखा बोला जाता है, सी फैन बोला जाता है, सही बात है। ऐसे ही आगे दिया हुआ है पुर्तगीज मैन ऑफ वार, और पुर्तगीज मैन ऑफ वार की बात करें तो फाइसेलिया को बोला जाता है पुर्तगीज मैन ऑफ वार, जबकि यहां दिया हुआ है पेनेटुला, इस वजह से ये ऑप्शन भी ठीक नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें तो ऑल इंडिया PMT 2015 के अंदर एग्जाम्पल और उनके कॉमन नेम से रिलेटेड कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, जिसके अंदर थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट गया था। सी फैन जो है गोर्गोनिया, गोर्गोनिया का कॉमन नेम सी फैन और उसका जूलॉजिकल नेम होगा गोर्गोनिया, तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें तो which of the following characteristic is mainly responsible for diversification of insect on land. निम्नलिखित में से प्रधानतः कौन से लक्षण स्थल पर कीटों के विविध रूपण के लिए उत्तरदायी है? तो एनसीईआरटी के अंदर भी बहुत ही सटीक इंफॉर्मेशन रिप्रेजेंट की हुई है। अगर नॉन कॉर्डेट्स की बात करें तो most successful invaders for terrestrial habitat, सबसे सफलतम या फिर प्रभावकारी जो जंतु जो हैं लैंड के लिए या फिर स्थलकारी जंतुओं की बात करें तो उनके अंदर नॉन कॉर्डेट्स के अंदर कौन थे? ऑर्थ्रोपोडा के मेंबर थे। क्यों? तो उसके लिए तीन कंडीशन ऑर्थ्रोपोडा के एनिमल्स के अंदर डेवलप हो चुकी थी। कौन कौन सी?
एक तो आर्थ्रोपोडा के एनिमल्स जो हैं उनकी बॉडी कवर्ड रहती है काइटिनियम से, एक्सोस्केलेटल से, जिसकी वजह से उनको प्रोटेक्शन मिल सकती है। दूसरी अगर बात करें, जब भी कोई एडवर्स कंडीशन होती है या उनको कोई खतरा होता है तो उनके अंदर जॉइंटेड अपेंडेजेस होते हैं और उन जॉइंटेड अपेंडेजेस की वजह से वो इजी वे में फूड्स को सर्च करने के लिए, अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए रन कर सकते हैं या फिर लोकोमोशन शो कर सकते हैं। तो जॉइंटेड अपेंडेजेस का प्रेजेंट होना, और थर्ड कैरेक्टर की बात करें तो विंग्स का प्रेजेंट होना, इन तीनों ही कंडीशन के प्रेजेंट होने की वजह से मोस्ट सक्सेसफुल इन्वेडर्स हैं वो अमोंग इनवर्टिब्रेट्स। इसी वजह से यहां पे वही इंफॉर्मेशन पूछी गई है ऑल इंडिया PMT 2015 के अंदर। पहला ऑप्शन दिया हुआ है आईज, नहीं, सेगमेंटेशन नहीं, सेगमेंटेशन तो एनेलिडा के एनिमल मेंबर थे उनके अंदर भी हो गया था, ऐसे बायलेटरल सिमेट्रिकल नहीं। लेकिन एक्सोस्केलेटल की बात करें, काइटिनियस एक्सोस्केलेटल का प्रेजेंट होना उनको कहीं ना कहीं मोस्ट सक्सेसफुल इन्वेडर्स की कैटेगरी के अंदर रखता है टेरेस्ट्रियल हैबिटेट के लिए। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 10 की बात करें तो उसका आंसर होगा फोर्थ वाला। तो ये आपको बातें ध्यान रखनी है। उसके बाद में यहाँ पे नेक्स्ट स्लाइड के अंदर रिप्रेजेंट किया हुआ है बेटा अपने बैच अनाउंसमेंट से रिगार्डिंग NEET को लेके, JEE को लेके, एनडीए को लेके बैच स्टार्ट होने वाले हैं 6 अप्रैल से, तो वो आपको ध्यान रखना है। जैसे टारगेट कोर्स की बात करें जो ट्वेल्थ पास स्टूडेंट होंगे उनके भी बैच 6 अप्रैल से स्टार्ट हो रहे हैं। फाउंडेशन कोर्स की बात करें, इलेवंथ फाउंडेशन जो है टेंथ से इलेवंथ मूविंग जो स्टूडेंट है उनके लिए है, twelfth foundation eleventh to twelfth moving student है और एक साल का प्रोग्राम है, ये भी आपका 6 अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है। ऐसे ही टू इन वन कोर्स की बात करें तो जिन स्टूडेंट्स का इलेवेंथ वीक रह जाता है या इलेवेंथ अच्छे से कवर नहीं कर पाते हैं और वो ट्वेल्थ में आ चुके हैं, तो उन बच्चों को इलेवेंथ और ट्वेल्थ का कंप्लीट सिलेबस जो है वो एक साल के अंदर, वन ईयर के ड्यूरेशन के अंदर कंप्लीट करवाया जाएगा। वो बैच भी 6 अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है। ऐसे ही एनडीए से रिगार्डिंग अगर बात करें, प्री फाउंडेशन से रिगार्डिंग बात करें तो ये सारे बैच आपकी अपनी CLC 6 अप्रैल से लॉन्च करने जा रही है। तो आप इनके बैच जो भी आपसे रिलेटेड बैच है, जो भी आपकी स्ट्रीम है उसके अंदर आप एडमिशन करवा सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में CLC की जो सेंटर है, ऑफलाइन क्लासरूम जो सेंटर है उनसे रिगार्डिंग आपको बातें, ये क्लासरूम जो है, जैसे SIKAR की बात करें तो कर्मस्थली पंडित हरिनाथ चतुर्वेदी मार्ग पे दिया हुआ है। ऐसे ही अलवर के अंदर भी ऑफलाइन क्लासरूम सेंटर है, जयपुर के अंदर दो सेंटर जो हैं वो आपको देख मिलेंगे। ऐसे ही टेस्ट सेंटर की बात करें तो टेस्ट सेंटर कोटा होगा, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली और हिसार के अंदर ऑफलाइन टेस्ट सेंटर भी आपको मिल जाएंगे। ऐसे ही CLC ने अभी 13 मार्च मार्च की बात करें तो उससे DIAMOND TEST SERIES लॉन्च कर रही है। DIAMOND TEST SERIES जो है उसका शेड्यूल यहाँ पे रिप्रेजेंट किया हुआ है, जिसके अंदर पार्ट टेस्ट जो है 6 पार्ट टेस्ट करवाए जा रहे हैं। ऑल इंडिया ओपन टेस्ट जो है वो आपको मिल, मिलेंगे और साथ ही दंगल टेस्ट की बात करें तो वो मिलेंगे, Full Syllabus Test भी आपको देखने को मिलेंगे। तो ओवरऑल ये DIAMOND TEST SERIES जो है इस ये भी शेड्यूल के अकॉर्डिंग अगर आप ज्वाइन करना चाहो तो DIAMOND TEST SERIES जो है वो आप ज्वाइन कर सकते हैं।
उसके बाद में वापस क्वेश्चन पे की बात करते हैं, फिर से क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 की बात करें तो NEET 2016 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा है। क्वेश्चन की बात करें तो इसमें पूछा है which of the following feature is not present in the phylum Arthropoda. Phylum Arthropoda की बात करें तो उससे रिलेटेड कौन सा फीचर नहीं है, उससे रिगार्डिंग आपको इंफॉर्मेशन देखनी है। पहला ऑप्शन दिया हुआ है काइटिनियस एक्सोस्केलेटल। काइटिनियस एक्सोस्केलेटल की बात करें तो ये तो बेटा आर्थ्रोपोडा के मेंबर्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है, लेकिन क्वेश्चन ने पूछा कौन सा नहीं है। मेटामेरिक सेगमेंटेशन की बात करें तो सेगमेंटेशन भी बेटा बॉडी जो एक्सटर्नली एंड इंटरनली सेगमेंट्स के अंदर डिवाइडेड होती है, यानी कि ये भी इनका कैरेक्टरिस्टिक फीचर होगा। थर्ड ऑप्शन के अंदर दिया हुआ है पैरापोडिया। पैरापोडिया की बात करें तो आपने एनालिडा के अंदर पढ़ा होगा बेटा, एक्वेटिक जो एनालिड्स होते हैं उनके अंदर लेटरल अपेंडेजेस होते हैं जिनको बोला जाता है पैरापोडिया। तो पैरापोडिया जो है ये ऑर्थ्रोपोडा के एनिमल्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर नहीं है, ये एनालिडा का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है। इसी वजह से क्वेश्चन ने पूछा है नॉट प्रेजेंट इन ऑर्थ्रोपोडा, तो आपको पैरापोडिया वाला आंसर सेलेक्ट करना है। ऐसे ही जॉइंटेड अपेंडेजेस की बात करें तो ये भी ऑर्थ्रोपोडा के अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो ये आपको क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करें तो इसका आंसर लगाना है थर्ड वाला। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन 12 के अंदर दिया हुआ है, in case of poriferans the spongocoel is lined by flagellated cells called. NEET 2017 के अंदर फाइलम पोरीफेरा का कैरेक्टरिस्टिक फीचर जो होता है जिनके अंदर कोइनोसाइट सेल्स या फिर फ्लैजिलेटेड सेल्स या फिर कोलर सेल्स जो प्रेजेंट होती है उनसे रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन पूछी है। और पोरी स्पंजोसील की बात करें तो उसकी जो अंदर वाली साइड में जो कैविटी होती है उसको बोला जाता है स्पंजोसील। और इनर लेयर की बात करें, इनर बॉडी वॉल की बात करें पोरीफेरन्स की, तो उसके अंदर कोइनोसोसाइट सेल्स होती हैं, उनसे बनी हुई होती है। इसी वजह से उन फ्लैजिलेटेड सेल्स को और अपन कोलर सेल बोल सकते हैं या फिर कोइनोसाइट सेल्स बोल सकते हैं। तो आपको आंसर ध्यान रखना है, 12 का आंसर होगा कोइनोसाइट। ऑस्कुलम की बात करें तो ये तो बेटा ओपनिंग होती है, उसको बोलते हैं, मेसेनकाइमल सेल भी नहीं बोलेंगे। ऑस्टिया की बात करें तो बहुत सारे फाइन जो हैं एपर्चर प्रेजेंट होते हैं, पोर्स प्रेजेंट होते हैं, पोर्स बियरिंग एनिमल भी इसी वजह से बोलते हैं क्योंकि बहुत सारे पोर्स इनकी बॉडी के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 12 की बात करें तो इसका आंसर होगा सेकंड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 की बात करें, an important characteristic that hemichordate share with chordate is. ऐसा इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर आपको देखना है हेमिकॉर्डेट का, जो वही कैरेक्टरिस्टिक फीचर शेयर करता हो किसके साथ, कॉर्डेट के साथ। ऐसा ऑप्शन आपको देखना है। सबसे पहला ऑप्शन दिया हुआ है ventral tubular nerve cord. Ventral tubular nerve cord की बात करें तो हेमिकॉर्डेटा बेटा नॉन कॉर्डेट्स है।
लेकिन कॉर्डेटा की बात करें तो उनके अंदर वेंट्रल नहीं होता है, डॉर्सल नर्व कॉर्ड होता है, इसी वजह से फर्स्ट तो कॉमन करेक्टर नहीं होगा। सेकंड दिया हुआ है फेरिंग्स विथ गिल स्लिट्स, बिल्कुल सही बात है। हेमिकोर्डेटा के एनिमल्स की बात करें तो इनके अंदर फेरेंजियल गिल स्लिट्स जो हैं, pharynx with gill slits Hemichordata के एनिमल्स में भी प्रेजेंट होती हैं, और साथ ही कॉर्डेट्स की भी बात करें तो उनके अंदर भी फेरेंजियल गिल स्लिट्स देखने को मिलती हैं। दोनों का कॉमन करेक्टर होता है, इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 13 की बात करें तो इसका आंसर तो सेकंड जाएगा। लेकिन फोर थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है फेरिंग्स विदाउट गिल स्लिट्स, नहीं विदाउट नहीं विथ गिल स्लिट्स। फेरिंग्स की बात करें, फेरिंग्स विथ गिल स्लिट्स जो है वो हेमिकॉर्डेट एंड कॉर्डेट का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होगा, थर्ड भी नहीं होगा। एब्सेंस ऑफ नोटोकॉर्ड, नोटोकॉर्ड की एब्सेंस की बात करें तो कॉर्डेट के अंदर तो लाइफ की किसी ना किसी स्टेज के अंदर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होगी, इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 13 की बात करें तो इसका आंसर होगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन 14 के अंदर पूछा है which of the following animal does not undergo metamorphosis. कौन सा एनिमल जो है वो मेटामॉर्फोसिस में जो है या फिर कायांतरण उसके अंदर नहीं देखने को मिलेगा। निम्नलिखित जंतुओं में से किस जंतु में कायांतरण नहीं होता है। अब जिसके अंदर डायरेक्ट डेवलपमेंट होगा उसकी बात करें तो जैसे मॉथ की बात करें, इंसेक्ट, इनमें भी मेटामॉर्फोसिस होता है। स्टारफिश की बात करें तो होता है, ट्यूनिकेट्स की बात करें तो उनके अंदर भी होता है। लेकिन अर्थवॉर्म की बात करें तो इनके अंदर बेटा मेटामॉर्फोसिस नहीं, इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 14 की बात करें तो इसका आंसर होगा फोर्थ अर्थवॉर्म, ये आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 की बात करें तो इसमें पूछा है ciliates differ from the other protozoans. Phylum Protozoa की बात करें तो इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस होती हैं, जैसे सीलिएटा होता है, फ्लैजिलेटा होता है, वैसे ही सीलिएटा जो क्लास होती है उससे रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा है। Ciliates differ from all other protozoan. Other जो प्रोटोजोअन है या फिर अदर जो क्लास है फाइलम प्रोटोजोआ की, उनसे कैसे डिफर, डिफरेंट होते हैं ये सीलिएट्स, तो उससे रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन देखने ने अपने को। फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है using pseudopodia for capturing prey, नहीं, स्यूडोपोडिया जो है कैप्चरिंग को, प्रे को कैप्चर करने के लिए स्यूडोपोडिया का फॉर्मेशन जो है वो सीलिएट्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर नहीं होता है। यहां दिया हुआ है सेकंड ऑप्शन में having two types of nuclei, two types of nuclei की बात करें तो बिल्कुल ये बात सही है। आपने अगर पैरामीशियम जो है उसका डायग्राम देखा होगा तो पैरामीशियम के अंदर बेटा दो टाइप के न्यूक्लियाई प्रेजेंट होते हैं, एक मैक्रो न्यूक्लियाई और दूसरा माइक्रो न्यूक्लियाई। मैक्रो न्यूक्लियाई और माइक्रो न्यूक्लियाई की बात करें तो ये पैरामीशियम के अंदर प्रेजेंट होते हैं और ऐसे इसकी बॉडी के ऊपर सीलिया प्रेजेंट होते हैं। तो बिल्कुल सीलिएटा के एनिमल्स की बात करें तो इनके अंदर दो न्यूक्लियाई प्रेजेंट होते हैं, ये बात सही हो सकती है। लेकिन आगे और स्टेटमेंट देखते हैं, having a contractile vacuole for removing excess water, नहीं ऐसा नहीं होता। ऐसे using flagella for locomotion, flagella नहीं, इनके अंदर सीलिया प्रेजेंट होता है। इसी वजह से न्यूक्लियाई की बात करें तो एक मैक्रो न्यूक्लियाई और दूसरा माइक्रोन्यूक्लियाई। दो न्यूक्लियाई इनके अंदर प्रेजेंट होते हैं सीलिएटा के एनिमल्स के अंदर। इसी वजह से करेक्ट इंफॉर्मेशन के बतौर क्वेश्चन नंबर 15 जो NEET 2018 में पूछा है, इसका आंसर गया बेटा सेकंड। ये इंफॉर्मेशन भी आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 जो है वो भी आपको मैच the column में, मैच the column की फॉर्म में क्वेश्चन पूछा गया है। Match the following organism with their respective characteristic. NEET 2019 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा है। सबसे पहले अगर बात करें तो फर्स्ट ए जो है उसको मैच करना है। पाइला की बात करें तो पाइला का क्या करेक्टर है, तो आइडेंटिफाई करना है बेटा। पाइला की बात करें, एप्पल स्नेल की बात करें तो ये फाइलम मोलस्का का एनिमल होता है और मोलस्का के एनिमल से रिलेटेड इधर आपको कैरेक्टरिस्टिक फीचर देखने हैं। फ्लेम सेल की बात करें तो फ्लेम सेल बेटा या तो सेफेलोकॉर्डेटा या फिर प्लेटीहेलमिन्थीज में प्रेजेंट होती है, यानी कि मोलस्का का कैरेक्टर नहीं है। कॉम्प्लेट्स की बात करें तो ये टीनोफोरा का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है, ये भी मोलस्का का नहीं है। रेडुला, रेडुला की बात करें तो फाइल लाइक रेस्पिंग जो ऑर्गन होते हैं माउथ के अंदर जिनको बोलते हैं रेडुला, फाइलम मोलस्का के एनिमल के अंदर ये देखने को मिलता है। इसी वजह से आपको मैच करना है पाइला को किसके साथ है, रेडुला के साथ। ऐसे ही बॉम्बिक्स की बात करें, बॉम्बिक्स मोराई ऑर्थ्रोपोडा का मेंबर है और ऑर्थ्रोपोडा के मेंबर्स की बात करें तो एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर के बतौर उनके अंदर बेटा मेल्पीजियन ट्यूब्यूल्स देखने को मिलती हैं। तो बॉम्बिक्स को आपको मैच करना है किसके साथ, मेल्पीजियन ट्यूब्यूल्स के साथ। प्लूरोब्रेकिया की बात करें तो ये बेटा फाइलम टीनोफोरा का मेंबर है और इसको मैच करना है कॉम्प्लेट्स। सीलियरी कॉम्प्लेक्स का प्रेजेंट होना टीनोफोरा का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है, इस वजह से उसको मैच कर दिया। ऐसे ही टीनिया सोलियम की बात करें तो प्लेटी हेलमिन्थीज का मेंबर है और इसके अंदर एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर के बतौर फ्लेम सेल्स प्रेजेंट होती हैं। अब ऐसी मैचिंग वाला आपको ऑप्शन देखना है, select the correct option from the following. अब ऐसे ए, बी और सी, डी की बात करें तो इनकी जो करेक्ट मैचिंग है वो आपको ध्यान रखनी है। ए को मैच किया हुआ है थर्ड से, ए को मैच किया हुआ है थर्ड से। बी की बात करें तो बी को मैच किया है फोर से, बी को मैच किया है फोर से। ऐसे ही सी की बात करें तो सी को मैच किया है सेकंड से और डी को मैच किया है फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर 16 की बात करें तो इसका आंसर आ जाएगा बेटा फोर्थ वाला। तो ये आपको ध्यान रखना है, NEET 2019 के अंदर बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछा है जिसके अंदर एग्जाम्पल और उनसे रिलेटेड कुछ कैरेक्टर्स देके और आपको मल्टीपल इंफॉर्मेशन की फॉर्म में ही क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 की बात करें तो match the following columns and select the correct option. Match the column का क्वेश्चन है, फिर से NEET 2020 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है। कॉलम फर्स्ट के अंदर कुछ ही करेक्टर और इंफॉर्मेशन दी गई है और कॉलम सेकंड के अंदर कुछ एग्जांपल दिए हुए हैं। करेक्ट मैचिंग जो है वो आप वाला ऑप्शन है वो आपको सेलेक्ट करना है। सबसे पहले ग्रिगेरियस पेस्ट या पॉलीफेगस पेस्ट की बात करें तो ऑर्थ्रोपोडा का मेंबर होता है बेटा, जिसको लोकस्ट या टिड्डी बोलते हैं, उसको बोला जाता है ग्रिगेरियस पेस्ट। इसी वजह से ए को आपको मैच करना है फोर के साथ। उसके बाद में सेकंड स्टेटमेंट कॉलम फर्स्ट के अंदर जो सेकंड ऑप्शन दिया हुआ है adult with radial symmetry and larva with bilateral symmetry. Adult में रेडियल सिमेट्री और लार्वा के अंदर बायलेटरल सिमेट्री, ऐसी कंडीशन बेटा आपको इकाइनोडर्मेटा के अंदर देखने को मिलती है। तो इकाइनोडर्मेटा के एग्जांपल के बतौर यहां पे दिया हुआ है बेटा आपको एस्टीरियास, स्टारफिश इकाइनोडर्मेटा का मेंबर है, उसके साथ मैच कर दो। आगे दिया हुआ है बुक लंग्स। बुक लंग्स की बात करें तो बुक लंग्स बेटा प्रेजेंट होते हैं रेस्पिरेटरी स्ट्रक्चर के बतौर स्कॉर्पियन के अंदर, जो कि ऑर्थ्रोपोडा का मेंबर है। ऐसे ही फोर्थ ऑप्शन दिया हुआ है बायोल्यूमिनेसेंस, और बायोल्यूमिनेसेंस की बात करें तो टीनोप्लाना, फाइलम टीनोफोरा के एनिमल्स जो है बायोल्यूमिनेसेंस जो है और वो इनके अंदर वेल मार्क्ड होती है, इसी वजह से इसको मैच करना है टीनोप्लाना। अब ऐसा ऑप्शन जो है आपको सिलेक्ट करना है जिसमें ए को फोर के साथ दिया हुआ हो, ए को फोर के साथ, बी को दिया हुआ हो फर्स्ट के साथ, सी को दिया हुआ हो सेकंड के साथ और डी को दिया हुआ हो थर्ड के साथ। तो क्वेश्चन नंबर 17 की बात करें तो इसका आंसर होगा बेटा फोर्थ वाला। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन 18 के अंदर पूछा है match the following list first and list second. वही मैच the column का क्वेश्चन फिर से दिया गया है NEET 2021 के अंदर। अब आपको यहां एक आइडिया लग गया होगा बेटा एग्जाम में, एक तो क्वेश्चन का पैटर्न जो है वो ऑलमोस्ट सिमिलर होता है, इंफॉर्मेशन जो है वो कहीं ना कहीं मैनिपुलेट की हुई है, बाकी नई या फिर कोई अजीब चीजें नहीं पूछी जाती एग्जाम के अंदर। तो बी कॉन्फिडेंट और क्वेश्चन को बहुत अच्छे से पढ़ के अगर आप अटेम्प्ट करोगे तो एग्जाम के अंदर बहुत सिंपल इंफॉर्मेशन पूछी जाती है, कभी भी टफ क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं और कंसेप्चुअल इंफॉर्मेशन जो है वही पूछी जाती है। तो क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें तो इसके अंदर फाइसेलिया, फाइसेलिया की बात करें तो बेटा लिस्ट सेकंड के अंदर कुछ कॉमन नेम दिए हुए हैं। तो फाइसेलिया को का कॉमन नेम जो है और कॉमनली बोला जाता है पुर्तगीज मैन ऑफ वॉर। तो मैच कर दो लिस्ट सेकंड के अंदर सेकंड ऑप्शन के अंदर दिया हुआ है Portuguese man of war. Limulus की बात करें तो लिमुलस जो है उसको बोला जाता है और लिविंग फॉसिल, बेटा ऑर्थ्रोपोडा का मेंबर है, लिविंग फॉसिल भी है, फॉसिल भी मिले हैं, लिविंग कंडीशन में भी है। ऐसे ही एनसाइलोस्टोमा की बात करें तो एनसाइलोस्टोमा जो है हुकवॉर्म बोला जाता है, कॉमन नेम इसको कॉमन नेम हुकवॉर्म होता है। ऐसे ही पिंगडाडा की बात करें तो पिंगडाडा जो है उसको पर्ल ओस्टर बोला जाता है। अब ऐसी मैचिंग जो है करेक्ट मैचिंग वाला ऑप्शन देखना है जिसमें ए को मैच किया हुआ हो सेकंड के साथ, ए को मैच किया हुआ हो सेकंड के साथ, बी को मैच किया हुआ हो थर्ड के साथ, और सी को मैच किया हुआ हो फोर्थ के साथ, और डी को मैच किया हुआ हो फर्स्ट के साथ। तो क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें तो इसका आंसर होगा सेकंड वाला। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 की बात करें तो NEET 2021 के अंदर क्वेश्चन पूछा है, फिर से मैच the column का क्वेश्चन है। लिस्ट फर्स्ट के अंदर कुछ करेक्टर दिए हुए हैं और साथ ही लिस्ट सेकंड के अंदर आपको कुछ फाइलम है उनके नेम दिए हुए हैं।
अब सबसे पहले मेटामेरिज्म की बात करें तो मेटामेरिज्म जो है, ट्रू मेटामेरिज्म या मेटामेरिकली सेगमेंटेशन जो है वो कैरेक्टरिस्टिक फीचर माना जाता है बेटा फाइलम एनेलिडा का, तो आपको उससे मैच करना है। तो मेटामेरिज्म को आप मैच कर दो एनेलिडा के साथ। कैनाल सिस्टम की बात करें, वाटर कैनाल सिस्टम की, तो फाइलम पोरीफेरा के एनिमल्स जो होते हैं उनके अंदर वाटर कैनाल सिस्टम देखने को मिलता है या वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी बोल सकते हैं। ऐसे ही कॉम्प्लेट्स की बात करें तो ciliary comb plates, eight ciliary comb plates का प्रेजेंट होना फाइलम टीनोफोरा के एनिमल्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर माना जाता है। ऐसे ही आगे दिया हुआ है नीडोब्लास्ट, नीडोब्लास्ट सेल्स का प्रेजेंट होना निडेरिया फाइलम का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है और उसको बोला जाता है सिलेंट्रेटा। तो ये आपको मैच करना है। अब यहां पे बहुत ही सिंपल सी इंफॉर्मेशन पूछी गई है और करेक्ट इंफॉर्मेशन से रिगार्डिंग आपको ऑप्शन तलाशना है। ए को मैच करना है आपको थर्ड के साथ, बी को आपको मैच करना है फोर्थ के साथ, सी को आपको मैच करना है सेकंड के साथ और डी को आपको मैच करना है फर्स्ट के साथ। तो क्वेश्चन नंबर 19 की बात करें तो इसका बेटा आंसर होगा सेकंड वाला। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 20 के अंदर दिया गया है रीड the following statement. कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं डिफरेंट फाइलम और एनिमल से रिलेटेड, उनसे रिलेटेड आपको करेक्ट ऑप्शन जो है वो देखना है। Metagenesis is observed in a helminthes, गलत बात हो गया भाई। मेटाजेनेसिस की बात करें या अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन की बात करें तो ये प्रेजेंट होता है सिलेंट्रेटा के एनिमल्स में, हेलमिन्थीज के अंदर ऐसा नहीं देखने को मिलता। इसी वजह से अगर बात करें ए स्टेटमेंट की तो ए स्टेटमेंट ठीक नहीं है। आगे दिया हुआ है echinoderms are triploblastic and coelomate animals, बिल्कुल सही बात है। इकाइनोडर्मेटा के एनिमल्स जो हैं तीनों जर्मिनल लेयर्स इनके अंदर प्रेजेंट होती हैं, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मेसोडर्म, और साथ ही सीलोम जो है space between body wall and gut wall वो भी प्रेजेंट होता है, इसी वजह से सिलोमेट एनिमल बोल दिया। साथ ही अगर बात करें थर्ड स्टेटमेंट में round worms have organ system level of body organisation, बिल्कुल सही बात है। एस्केलमिन्थीज से लेके और कॉर्डेटा तक के एनिमल्स जो हैं उनके अंदर ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलेगा। ऐसे ही डी की बात करें comb plates present in ctenophores helps in digestion. Comb plates present तो होती है टीनोफोरा के अंदर लेकिन डाइजेशन का काम नहीं करती, इसी वजह से डी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट नहीं, इनकरेक्ट होगा। फिर ई के अंदर दिया हुआ है water vascular system is characteristic of echinoderm. Water vascular system जो है इकाइनोडर्मेटा के एनिमल्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है, ये बात भी बिल्कुल सही है, इसी वजह से स्टेटमेंट ए जो है, ई जो है वो भी करेक्ट होगा। अब ए और डी जो है वो इनकरेक्ट है, बी सी और ई है वो करेक्ट है, ऐसा ऑप्शन आपको देखना है। A B C are correct है, नहीं।
बी, सी और ई करेक्ट हैं, तो बी, सी और ई करेक्ट हैं, ऐसा ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा थर्ड के अंदर। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 20 की बात करें तो इसका आंसर होगा बेटा थर्ड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 के अंदर पूछा है a marine cartilaginous fish that can produce electric current. Electric current की बात करें तो इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस करने वाली जो मेराइन फिश होती है, कॉन्ड्रिक्थीज के जो एनिमल्स होते हैं उनकी अगर बात करें तो इलेक्ट्रिक रे किसको बोला जाता है, टॉर्पिडो। डायरेक्ट बेटा एग्जांपल दिया हुआ है एनसीईआरटी के अंदर। प्रिस्टिस की बात करें तो उसको बोला जाता है सा फिश। ऐसे ही टॉर्पिडो की बात करें तो उसको बोला जाता है इलेक्ट्रिक रे। ट्राइगोन की बात करें तो इसको बोला जाता है स्टिंग रे, और स्कुलियोडॉन की बात करें तो इसको बोला जाता है डॉग फिश। इसी वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट से रिलेटेड, इलेक्ट्रिक रे से रिलेटेड इंफॉर्मेशन पूछी है तो एग्जांपल इसका ऑप्शन आ जाएगा आंसर टॉर्पीडो। ऑल इंडिया 2000 PMT 2014 के अंदर बेटा ये क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22 की बात करें तो इसमें पूछा है which one of the following statements about a particular group of organism is correct. किसी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म के ग्रुप से रिलेटेड आपको करेक्ट जो इंफॉर्मेशन दी हुई, स्टेटमेंट दिया हुआ है, वो वाला ऑप्शन आपको तलाशना है। इसके अंदर सबसे पहले दिया हुआ है फर्स्ट ऑप्शन के अंदर यूरोकोल्डेटा। यूरोकोल्डेटा की बात करें तो प्रोटोकॉर्डेट्स जो है उनमें कॉर्डेटा जो है, कॉर्डेट के अंदर भी प्रोटोकॉर्डेट्स और यूरोकोल्डेटा, उनसे रिलेटेड दी हुई information. Naturally occurs in Malabar hills. Malabar hills नहीं, मलाबार हिल्स के अंदर नहीं होते यूरोकॉर्डेट्स के एनिमल्स, वजह से फर्स्ट ऑप्शन जो है ये भी इनकरेक्ट है, ठीक नहीं है। दूसरा बोला algae smallest proportionate number among plants, ये इंफॉर्मेशन भी ठीक नहीं है, गलत है। ऐसे ही थर्ड ऑप्शन के अंदर दिया हुआ है फिशेस। फिशेस की बात करें तो फिशेस के अंदर largest proportion of number among vertebrates, बिल्कुल सही बात है। अगर वर्टिब्रेट्स की बात करें एनिमल्स के अंदर तो उनके अंदर लार्जेस्ट प्रोपोर्शन नंबर देखने को मिलता है किनका, पाइसेस का, फिशेस का। इसी वजह से क्वेश्चन 22 की बात करें तो इसका थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट होगा। मैमल्स की बात करें, all are quadrupeds and terrestrial, सारे क्वाड्रीपेड्स भी नहीं होते और सभी मैमल्स जो हैं वो टेरेस्ट्रियल भी नहीं होते, इस वजह से फोर्थ ऑप्शन जो है वो भी करेक्ट नहीं होगा। 22 की बात करें तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन 23 की बात करें तो इसमें पूछा है a jawless fish which lay eggs in fresh water whose ammocoete larva. Ammocoete larva की बात करें तो बेटा पेट्रोमाइजोन जो है उसके लार्वा को बोला जाता है एमोसीट लार्वा। आप after metamorphosis return to the oceans. अब अगर एग्जांपल की बात करें तो क्लास साइक्लोस्टोमेटा के लिए एनसीईआरटी ने ये इंफॉर्मेशन रिप्रेजेंट की हुई है, और साइक्लोस्टोमेटा के एग्जांपल की बात करें तो वहां पे पेट्रोमाइजोन और हैग फिश दो एग्जांपल आपको ध्यान रखने होते हैं। पेट्रोमाइजोन की बात करें तो उसके लार्वा को बोला जाता है एमोसिट लार्वा, और एमोसिट लार्वा से रिगार्डिंग ही इंफॉर्मेशन पूछी है, इसी वजह से री ऑल इंडिया PMT 2015 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है जिसका आंसर होगा पेट्रोमाइजोन। नियोमिक्सिन की बात करें, एप्टेट्रस या मिक्सिन की बात करें तो ये हैगफिश जो है उनकी जीनस है। मिक्सिन की बात करें तो कॉमनली इसको और हैगफिश भी बोला जाता है, ये नहीं। एमोसिट लार्वा की बात करें तो ये पेट्रोमाइजोन का लार्वा होता है। क्वेश्चन नंबर 23 की बात करें तो इसका आंसर होगा सेकेंड वाला। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन 24, 24 के अंदर पूछा है which of the following characteristic feature always holds true for the corresponding group of animals. पहला ऑप्शन दिया हुआ है वीवीपेरस। वीवीपेरस की बात करें तो आगे लिखा हुआ है मेमेलिया। NEET 2016 में क्वेश्चन पूछा है, क्या सभी मैमल्स जो है वो वीवीपेरस होते हैं? नहीं, ओवीपेरस भी होते हैं। प्रोटोथीरियंस की बात करें तो एग लेइंग मैमल्स भी होते हैं। सही इंफॉर्मेशन नहीं है। सेकंड की बात करें possess a mouth with an upper and lower jaw, इसके अंदर दिया हुआ है आगे कॉर्डेटा। कॉर्डेटा के एनिमल्स की बात करें तो उनके अंदर बेटा एग्नेथा जो है उसके मेंबर भी होते हैं जिनके माउथ में जॉ एब्सेंट होता है, यानी कि सही इंफॉर्मेशन नहीं है सेकंड ऑप्शन के अंदर भी। थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है three chambered heart with one incompletely divided ventricle, और आगे दिया हुआ है रेप्टिलिया। नहीं, रेप्टिलिया के भी सभी एनिमल्स के अंदर थ्री चैम्बर्ड हार्ट नहीं होता, इसके एक्सेप्शन जैसे एलिगेटर वगैरह, क्रोकोडाइल की बात करें तो उनमें बेटा फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, वेंट्रिकल जो है वो भी दो होते हैं, इसी वजह से थर्ड ऑप्शन जो है उसमें भी करेक्ट इंफॉर्मेशन नहीं है। फोर्थ ऑप्शन में दिया हुआ है कार्टिलेजिनियस एंडोस्केलेटल, और आगे दिया हुआ है कॉन्ड्रिक्थीज। बिल्कुल सही बात है, कॉन्ड्री टर्म यूज में लेते हैं कार्टिलेज के लिए, इक्थियो टर्म फिश के लिए। तो कॉन्ड्रिक्थीज फिश जो है उस क्लास को नेम कॉन्ड्रिक्थीज इसी वजह से दिया है क्योंकि उनके अंदर एंडोस्केलेटल जो है वो कैसा होता है, कार्टिलेजिनियस एंडोस्केलेटल होता है। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 24 की बात करें तो इसका आंसर गया हुआ है फोर्थ वाला, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, 25 के अंदर पूछा है choose the correct statement. NEET 2016 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा है, all cyclostomates do not possess jaw and paired fins. बिल्कुल सही बात है, साइक्लोस्टोमेटा के एनिमल्स की बात करें तो do not possess jaw, jawless fish बोलते हैं इनको, और साथ ही एंड पेयर्ड फिन्स, इनके अंदर पेयर्ड फिन्स जो हैं वो भी प्रेजेंट नहीं होते। सभी फिन्स जो हैं वो पेयर्ड नहीं, अनपेयर्ड फिन्स भी फिन्स इनके अंदर प्रेजेंट होते हैं। इसी वजह से फर्स्ट स्टेटमेंट की बात करें तो वो सही इंफॉर्मेशन दे रहा है। थर्ड सेकंड में दिया हुआ है all reptiles have three chambered heart, all reptiles नहीं, मैक्सिमम रेप्टाइल्स के अंदर होता है। ऐसे ही अगर बात करें all fishes have gills covered by operculum, नहीं, सभी के अंदर ओपरकुलम जो टिश्यू का फ्लैप होता है वो प्रेजेंट नहीं होता है। ऑस्टिक्थीज के मेंबर जो होते हैं उनके अंदर तो ओपरकुलम के द्वारा कवर्ड रहते हैं गिल्स, लेकिन कॉन्ड्रिक्थीज के अंदर ऐसा नहीं होता है।
All mammals are viviparous, नहीं, प्रोटोथीरिया के एनिमल्स की बात करें तो वो ओविपेरस भी होते हैं, एग लेइंग मैमल्स भी होंगे। इसी वजह से स्टेटमेंट फर्स्ट की बात करें तो उसमें करेक्ट इंफॉर्मेशन दी हुई है, 25 का आंसर हो जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26 के अंदर पूछा है which among these is correct combination of aquatic mammals. Aquatic mammals से रिलेटेड, रिलेटेड आपको करेक्ट कॉम्बिनेशन देखना है एनिमल्स का। NEET 2017 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। डॉल्फिन दिया हुआ है पहला, सील दिया हुआ है और ट्राइगोन दिया हुआ है। डॉल्फिन की बात करें, सील की बात करें, यहां तक तो ठीक है बेटा, मैमल्स और एक्वेटिक हैं, लेकिन ट्राइगोन की बात करें तो ये ट्राइगोन जो है पाइसिस का एग्जांपल है, मैमल्स नहीं है, इसी वजह से फर्स्ट ऑप्शन भी नहीं होगा। सेकंड में दिया हुआ है वेल्स, डॉल्फिन्स और सील। वेल की बात करें, डॉल्फिन की बात करें, सील की बात करें, तीनों ही कॉम्बिनेशन जो है किसके हैं, एक्वेटिक मैमल्स के हैं। क्वेश्चन नंबर 26 की बात करें तो इसका आंसर होगा सेकंड। थर्ड ऑप्शन की बात करें तो ट्राइगोन आ गया, वेल और सील दिए हुए हैं। ऐसे ही फोर्थ ऑप्शन की बात करें तो सील होगा, डॉल्फिन होगा, लेकिन शार्क नहीं होगा। इसी वजह से 26 का आंसर होगा सेकंड वाला। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27 के अंदर पूछा है which one of these animals is a not a homeotherm. ऐसे एनिमल जिनकी बॉडी का टेम्परेचर कांस्टेंट नहीं रहता, होम्योथर्मस की बात करें तो जिनकी बॉडी का टेम्परेचर कांस्टेंट नहीं रहता उसको बोलते हैं पोइकिलोथर्मल। तो पोइकिलोथर्मल एनिमल्स जो है उनसे रिलेटेड आपको इंफॉर्मेशन देखने को मिलेगी, not related to homeothermous. Camelus की बात करें तो कैमेलस जो है मैमल है, ऊंट जो है उसका तो होम्योथर्म बॉडी का टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है। सीटेकुला की बात करें तो एव्स जो है, एव्स की बात करें तो वो भी होम्योथर्मस एनिमल होते हैं। ऐसे ही किलॉन की बात करें तो ये बेटा रेप्टाइल है, और रेप्टाइल्स की बात करें तो पोइकिलोथर्मल या फिर कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स की कैटेगरी में इनको कंसिडर किया गया है। आगे दिया हुआ है मैक्रोपस, ये भी मैमल है, इसी वजह से is not a homeothermous. Homeothermous animal की बात करें तो किलोन होम्योथर्मस नहीं, ये पोइकिलोथर्मल होता है। क्वेश्चन नंबर 27 का आंसर होगा थर्ड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28 की बात करें तो इसमें दिया हुआ है identify the vertebrate group of animals characterized by crop and gizzard in this digestive system. Digestive system की बात, बात करें तो उसमें क्रॉप और गिजार्ड जो दो एडिशनल स्ट्रक्चर होती हैं वो किन वर्टिब्रेट एनिमल्स के अंदर देखने को मिल सकती हैं, उससे रिलेटेड आपको ऑप्शन देखना है। पहला ही ऑप्शन दिया हुआ है एव्स। बर्ड्स की बात करें तो बर्ड्स के अंदर बेटा क्रॉप और गिजार्ड ये दो एडिशनल स्ट्रक्चर होती हैं डाइजेस्टिव सिस्टम या डाइजेस्टिव ट्रैक्ट के अंदर, इसी वजह से फर्स्ट ऑप्शन के अंदर एव्स जो है करेक्ट इंफॉर्मेशन दी हुई है। ऑस्टिक्थीज की बात करें तो उनमें भी नहीं होता, रेप्टिलिया में भी नहीं होता और एम्फीबियंस में भी नहीं होता। NEET 2018 18 में क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत ही सिंपल सी इंफॉर्मेशन थी, तो ये आपको बातें ध्यान रखनी है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 29 NEET 2020 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है, which of the following statement are true for the phylum Chordata. Phylum Chordata के लिए कौन सी इंफॉर्मेशन जो है वो ट्रू है, उससे रिगार्डिंग आपको ऑप्शन देखना है। पहला ऑप्शन दिया हुआ है in Urochordata notochord extend from head to tail and it is present throughout the life. गलत बात है, पहले बात तो हेड टू टेल तक प्रेजेंट नहीं होती और दूसरी बात थ्रू आउट the life नहीं होती, ओनली लार्वा स्टेज में देखने को मिलती है। इसी वजह से स्टेटमेंट ए की बात करें तो ये इनकरेक्ट हो गया। फिर दिया हुआ है in Vertebrata notochord is present during the embryonic period only. Vertebrates की बात करें तो एम्ब्रियोनिक पीरियड के अंदर तो नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होती है, उसके बाद में उसको रिप्लेस कर दिया जाता है वर्टिब्रल कॉलम के अंदर। सेकंड स्टेटमेंट बी की बात करें तो बी में इंफॉर्मेशन करेक्ट रिप्रेजेंट की गई है। सी स्टेटमेंट की बात करें तो इसमें central nerve system is dorsal and hollow. Chordates की बात करें तो सेंट्रल नर्व सिस्टम डोर्सली प्रेजेंट होता है और साथ ही अगर बात करें तो होलो भी होता है, यानी कि सी की बात करें तो ये भी इंफॉर्मेशन सही दी हुई है। उसके बाद में नेक्स्ट स्टेटमेंट दिया हुआ है Chordata is divided into three subphyla. Three subphyla गलत दे दिया, Hemichordata, Tunicata and Cephalochordata. Hemichordata की बात करें तो ये बेटा इसको as a separate phylum consider करते हैं अंडर नॉन कॉर्डेट्स, ये कॉर्डेट नहीं होता है। इसी वजह से डी स्टेटमेंट की बात करें तो ये भी करेक्ट नहीं है। बी और सी करेक्ट है, ए और डी इनकरेक्ट है। ऐसा ऑप्शन आप देखोगे तो क्वेश्चन नंबर 29 की बात करें तो इसका आंसर आ जाएगा बेटा सेकंड वाला। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 13 जो है मैच the column का क्वेश्चन है, match the following columns and select the correct option. Correct option देखना है। सबसे पहले दिया हुआ है कॉलम फर्स्ट के अंदर 6 to 15 pairs of gill slits. 6 to 15 pairs gill slits का प्रेजेंट होना बेटा करेक्टरिस्टिक फीचर होता है क्लास साइक्लोस्टोमेटा के एनिमल्स का, तो क्लास साइक्लोस्टोमेटा से इसको मैच कर दीजिए। हेट्रोसर्कल या फिर कॉडल फिन्स की बात करें तो ये करेक्टरिस्टिक फीचर होता है इसका, किसका बेटा, कॉन्ड्रिक्थीज की जो एनिमल्स होती हैं उनके अंदर हेट्रोसर्कल या कॉडल फिन्स। लास्ट वाली जो टेल होती हैं वो हेटेरोसर्कल डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म के अंदर देखने को मिलती है। कोडा टर्म टेल के लिए यूज में लेता है, तो कॉडल फिन्स जो है वो हेटेरोसर्कल देखने को मिलेंगे। ऐसे एयर ब्लेडर की बात करें तो एयर ब्लेडर प्रेजेंट होता है ऑस्टिक्थीज के एनिमल्स के अंदर, इसी वजह से वो कहीं ना कहीं वाटर के अंदर बायोन्सी प्रोवाइड करवाता है ये एयर ब्लेडर, और इसी वजह से वो सिंक नहीं होती है, डूबती नहीं है। अगर स्विमिंग करना भी बंद कर दें तो भी वो सिंक नहीं होंगी। ऐसे ही पॉइजनस स्टिंग की बात करें तो ये प्रेजेंट होता है ट्राइगोन। ट्राइगोन की बात करें तो जिसको बोला जाता है स्टिंगरे। इसी वजह से अब ऐसा ऑप्शन देख लीजिए जिसमें ए में सेकंड दिया हुआ हो, बी के अंदर थर्ड दिया हुआ हो, सी के अंदर फोर्थ दिया हुआ हो और डी के अंदर फर्स्ट दिया हुआ हो। क्वेश्चन नंबर 30 की बात करें तो इसका आंसर आ जाएगा थर्ड वाला।
उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31 के अंदर पूछा है which one of the following organism bears hollow and pneumatic long bones है। Hollow and pneumatic long bones जिनके अंदर एयर सेक प्रेजेंट होते हैं बोन्स के अंदर, ऐसे ऐसा करेक्टरिस्टिक फीचर होता है बेटा बर्ड्स का, ताकि उनकी बॉडी को लाइट वेट प्रोवाइड करवाया जा सके, हल्की रह सके, ताकि फ्लाइट के लिए एडेप्टेशन हो सके उनके लिए। इसी वजह से पहला ऑप्शन दिया हुआ है हेमीडेक्टाइलस, नहीं ये लिजार्ड का की बात बारे में बात कर रहे हैं। दूसरा मैक्रोपस ये मैमल है। ऑर्निथोरिंकस की बात करें तो ये भी मैमल है। लेकिन नियोफ्रॉन की बात करें वल्चर, एनसीईआरटी का एग्जांपल है बेटा, NEET 2021 के अंदर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 31 की बात करें तो इसका आंसर आ जाएगा फोर्थ। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 32 के अंदर पूछा है nitrogenous waste is excreted in the form of pellet और पेस्ट, यानी कि नाइट्रोजनस वेस्ट को कंसंट्रेटेड फॉर्म में और वाटर जो लॉस है उसको कम करने के लिए कौन सा एनिमल जो है पेस्ट या पैलेट की फॉर्म में नाइट्रोजनस वेस्ट को एलिमिनेट करेगा, यानी कि यूरिक एसिड की फॉर्म में कौन सा एनिमल इनमें से नाइट्रोजनस वेस्ट को एलिमिनेट करेगा। तो पहला एग्जांपल दिया हुआ है सेलामेंड्रा। सेलामेंड्रा की बात करें तो ये बेटा टेल्ड एम्फीबियंस होता है और ये पैलेट की फॉर्म में नाइट्रोजनस वेस्ट को एलिमिनेट नहीं करता। उसके बाद में दिया हुआ है हिप्पोकैम्पस। हिप्पोकैम्पस की बात करें तो ये ऑस्टिक्थीज का मेंबर है, ये भी नहीं करेगा। पेवो की बात करें तो बेटा पेवो जो है मोर या पिकॉक जो है वो बर्ड्स होते हैं, और बर्ड्स की बात करें तो ये पैलेट या फिर पेस्ट की फॉर्म में नाइट्रोजनस वेस्ट को एलिमिनेट करते हैं। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 32 की बात करें तो इसका आंसर होगा थर्ड। ऑर्निथोरिंकस की बात करें तो ये मैमल होता है और मैमल्स की बात करें तो यूजुअली ये यूरियोटेलिक होते हैं, इसी वजह से क्वेश्चन 32 का आंसर होगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33 की बात करें, given below are two statement, one is labelled as assertion and the other is labelled as reason. NEET 2022 के 2022 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है। पहला ऑप्शन दिया हुआ है assertion, all vertebrates are chordate but all chordates are not vertebrate. बिल्कुल सही बात है, ऑल वर्टिब्रेट जितने भी वर्टिब्रेट हैं वो क्या है, कॉर्डेट हैं, क्योंकि फाइलम कॉर्डेटा की बात करें तो उसको सब फाइलम की बात करें तो उसमें एक सब फाइलम होता है वर्टिब्रेटा, और सब फाइलम वर्टिब्रेटा की बात करें तो ये फाइलम कॉर्डेटा का पार्ट है। इसी वजह से जितने भी वर्टिब्रेट होंगे वो क्या होंगे, कॉर्डेट होंगे। इसी वजह से बोला all vertebrates are chordate but all chordates are not vertebrate, क्योंकि सभी कॉर्डेट्स जो होते हैं उनके अंदर नोटोकॉर्ड को वर्टिब्रल कॉलम में रिप्लेस नहीं किया जाता। इसी वजह से असर्शन की बात करें तो ये बात सही है। फिर रीजन की बात करें तो रीजन बोल रहा है notochord is replaced by vertebral column in adult vertebrate. सही बात है, फिर आगे दिया हुआ है in the light of above statement choose the most appropriate answer from the option given below. चार ऑप्शन देखने हैं आपको, both A and R are correct, बिल्कुल सही बात है, ए और आर दोनों स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट हैं। फिर आगे दिया हुआ है but R is not the correct explanation of A, नहीं भाई, करेक्ट एक्सप्लेनेशन जो है, एक्सप्लेनेशन दे रहा है इस असर्शन का रीजन जो है वो कि सब जितने भी कॉर्डेट्स हैं वो सभी वर्टिब्रेट क्यों नहीं है, और क्यों, क्योंकि जितने भी कॉर्डेट हैं उनमें सब में नोटोकॉर्ड वर्टिब्रल कॉलम में रिप्लेस नहीं होती, इसी वजह से जिनके अंदर नोटोकॉर्ड रिप्लेस होती है वर्टिब्रल कॉलम के अंदर उन्हीं को अपन बोलेंगे वर्टिब्रेट। इसी वजह से पहला स्टेटमेंट जो है वो गलत है। सेकंड की बात करें, A is correct but R is not correct, बिल्कुल गलत है, दोनों स्टेटमेंट ठीक है। A is not correct but R is correct, नहीं, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। Both A and R correct but R is the correct explanation, बिल्कुल दोनों स्टेटमेंट ठीक भी हैं और साथ ही करेक्ट एक्सप्लेनेशन को भी रिप्रेजेंट किया जा रहा है यहाँ रीजन के द्वारा, इसी वजह से इसका आंसर होगा फोर्थ वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34 की बात करें तो इसमें पूछा है in which follows animal digestive tract has additional chamber like crop and gizzard. अभी अभी बेटा अपन डिस्कस कर चुके हैं, सेम इंफॉर्मेशन जो है वापस से यहां रिपीट हो चुकी है। और सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना है कि ये additional chamber like crop and gizzard किन एनिमल्स के ग्रुप में देखने को मिलेगी। NEET 2022 के अंदर ये पूछा गया है। पहला ऑप्शन दिया हुआ है बूफो, बेलेनोप्टेरा एंड बंगेरेसे। नहीं, बूफो की बात करें एम्फीबियंस, एम्फीबियंस में नहीं होता एक्चुअली। दोनों चैम्बर की बात करें तो ये वर्टिब्रेट्स के अंदर, एव्स के अंदर देखने को मिल सकता है, या फिर ऑर्थ्रोपोडा के एनिमल्स की बात करें उनमें हो सकता है। फिर देखिए कटला की बात करें, ये पाइसिस दिया हुआ है, कोलंबो, क्रोकोडाइल नहीं, इनमें भी नहीं होगा। थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है पेवो, पिकॉक, जीटेकुला, ऐसे ही कॉर्वस। बिल्कुल तीनों एग्जाम्पल की बात करें तो ये क्लास एव्स के मैमल एग्जाम्पल है, इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 34 की बात करें तो तीनों के अंदर ही पेवो, सिटेकुला एंड कॉर्वस के अंदर क्रॉप एंड गिजार्ड प्रेजेंट होगा। फोर्थ के अंदर Corvus, Columba and chameleon, chameleon के अंदर नहीं। 34 का आंसर होगा बेटा थर्ड। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 35 के अंदर पूछा है which of the following animal has three chambered heart. Three chambered heart किनके अंदर देखने को मिलेगा? सबसे पहले दिया हुआ है किलॉन। किलॉन की बात करें तो बेटा क्लास रेप्टिलिया का एग्जांपल है, तो रेप्टिलिया के अंदर जो है उनके अंदर थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है, एक्सेप्ट एलिगेटर एंड क्रोकोडाइल वगैरह। इसी वजह से किलॉन जो है बिल्कुल सही बात है, थ्री चैम्बर्ड हार्ट होगा। टेरोपस की बात करें तो इसमें भी थ्री चैम्बर्ड नहीं होगा। स्कोलियोडॉन की बात करें तो पाइसिस है, इसमें भी नहीं होगा। हिप्पोकैम्पस की बात करें तो ये भी फिश है, इसमें भी नहीं होगा। लेकिन किलॉन की बात करें रेप्टाइल्स है और रेप्टाइल के अंदर थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है मोस्टली रेप्टाइल्स के अंदर।
35 का आंसर होगा फर्स्ट। री NEET 2022 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 36 के अंदर पूछा है select the incorrect statement with respect to cyclostomes. Cyclostome से रिगार्डिंग इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो है वो आपको देखना है। पहला दिया हुआ है they lack scales and paired fins, ये बात तो करेक्ट इंफॉर्मेशन है, एनसीईआरटी ने भी रिप्रेजेंट किया है। They devoid of scales and paired fins, इनके अंदर स्केल्स एब्सेंट होते हैं और साथ ही पेयर्ड फिन्स जो है वो भी सारे फिन्स पेयर की फॉर्म में नहीं होते। बिल्कुल सही बात है, स्टेटमेंट ए तो करेक्ट है। बी के लिए बोला they have circular mouth with jaw, jaw present नहीं होता बेटा, एग्नेथा के मेंबर होते हैं, इसी वजह से बी स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है। फिर आगे दिया हुआ है they bear six to fifteen pairs of gills, six to fifteen pairs बिल्कुल सही बात है, इनके अंदर गिल्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं। ऐसे ही डी के अंदर दिया हुआ है they migrate to deep sea for spawning, नहीं नहीं डीप सी नहीं बेटा, स्पैनिंग के लिए ये marine water to fresh water जो है माइग्रेट करते हैं, इसी वजह से डी की बात करें तो डी स्टेटमेंट जो है वो भी करेक्ट नहीं है। अब क्वेश्चन ने पूछा है इनकरेक्ट स्टेटमेंट, और इनकरेक्ट स्टेटमेंट की बात करें तो कौन कौन सा होगा, बी दिया हुआ है और डी दिया हुआ है, ऐसा ऑप्शन देख लो। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 36 की बात करें तो उसके अंदर बी एंड डी वाला ऑप्शन आ जाएगा, यानी कि आंसर होगा 36 का फर्स्ट वाला। ये आपको बातें ध्यान रखनी है। इसी के साथ लास्ट 10 ईयर के अंदर जो भी एग्जाम में एनिमल किंगडम से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सबको यहां पर ने डिस्कस किया है। I hope आपको भी कॉन्फिडेंस आया होगा कि एग्जाम के अंदर कोई भी ऐसी अजीब सी इंफॉर्मेशन नहीं पूछी जाती, जो एनसीईआरटी में दिया हुआ है वही पूछा जाता है, और साथ ही नई इंफॉर्मेशन भी नहीं, आगे पीछे कुछ मैनिपुलेट करके ही इंफॉर्मेशन जो है वो रिपीट होती है एग्जाम के अंदर। इसी वजह से बी कॉन्फिडेंट और बहुत अच्छे से आप प्रिपरेशन करते रहिए। Thanks, all the best.